नमस्कार दोस्तों, GRS Technical में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं ज़रीना क्रीम को। तो आज के इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखिएगा। वीडियो पसंद आती हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो दोस्तों, ज़रीना क्रीम में ग्लाइकॉल नामक एसिड पाए जाते हैं, जिसे सन पैरामेडिकल इंडस्ट्री लिमिटेड द्वारा बनाया गया है। ये ज़रीना आमतौर पर पैरों के लिए मॉइस्चराइज़र के रूप में उपयोग किया जाता है। यह उन्हें नरम और मुलायम रखने में बेहद मददगार है। तो आइए जानते हैं इस दवा के बारे में, जानते हैं कि ज़रीना क्रीम किस प्रकार से यूज़ किया जा सकता है। तो दोस्तों, ये जो मेडिसिन है इसका नाम है ज़रीना क्रीम। इसे मैन्युफैक्चर्ड किया गया है सन पैरामेडिकल इंडस्ट्री लिमिटेड द्वारा और इसके अंदर इंग्रेडिएंट्स है यूरिया सिटिलेटेड फैटी ईस्टर और इसकी जो प्राइस है ये है फोर सिक्सटी रुपीज़। इसका जो पैक का जो ग्राम है ये है फिफ्टी ग्राम्स, जैसा कि आप सभी देख सकते हो। और चलिए जानते हैं इस क्रीम के बारे में विस्तार से। तो दोस्तों, ये मुख्यतः क्रीम जो है ज़रीना क्रीम, इसे उपयोग त्वचा को कोमल बनाने के लिए किया जाता है। इसके अलावा इस क्रीम का इस्तेमाल और कई समस्याओं को ठीक करने के लिए किया जाता है, जो कि कुछ इस प्रकार है। सूखे हुए त्वचा को मॉइस्चराइज़ करने के लिए इस क्रीम का प्रयोग किया जाता है। अगर आपके पैरों में सूजन है तो उसको ठीक करने के लिए किया जाता है। पैरों में दरारें आ गई हैं या फिर मृत कोशिकाओं को हटाने के लिए इस मेडिसिन को यूज़ किया जाता है। इस क्रीम को उपयोग में लाने से पहले चिकित्सक से सलाह आप अवश्य ले लें तथा उनके द्वारा बताए गए बातों को बिल्कुल ध्यान से रखें और उनको फॉलो करें। इस क्रीम को आप कुछ इस प्रकार से यूज़ कर सकते हैं। इस क्रीम को रोज़ाना उपयोग किया जा सकता है। इसे हमेशा रात में ही लगाएं। दवा को लगाने से पहले संक्रमित स्थान को अच्छी तरीके से धो लें, फिर सूखे कपड़े से पोंछ करके आपको सुखा लेना है। त्वचा को ठीक तरीके से सूखने के बाद ही इस मेडिसिन का आपको यूज़ करना है। इसे लगाने के बाद अपनी हाथ को ठीक प्रकार से आपको बिल्कुल धो लेना है, ठीक है। इसके अंदर विटामिन ई एसीटेट है, ग्लिसरीन है, ऑलिव ऑयल है, जो कि आपके स्किन को सॉफ्ट बनाने में हेल्प करता है। इस क्रीम का इस्तेमाल करने पर आपको बहुत ही कम साइड इफ़ेक्ट नज़र आते हैं, जो शायद ही कभी किसी व्यक्ति को होती है। परंतु फिर भी अगर आपको इस क्रीम को उपयोग करने के बाद भी कुछ दुष्प्रभाव मिल रहे हैं तो अपने डॉक्टर से अवश्य मिलें, ज़रूर संपर्क करें। मैं आपको चेतावनी देना चाहूँगी कि इस दवा का उपयोग आप अपने होठों या कभी किसी बाहरी घाव पर ना करें, अन्यथा यह हानिकारक भी हो सकता है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। इसी के साथ जय हिंद, वंदे मातरम, नमस्कार।